हेलो प्यारे बच्चों कैसे हो आप लोग मैं कपिल चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल इंस्पाइरल स्टडी में बच्चों ये वीडियो काफी जरूरी था उन बच्चों के लिए जो बच्चे तैयारी में लगे हो हैं अब है ना यानि पुरे साल तो नहीं पढ़े लेकिन अब पढ़े हैं और पढ़ना चाहते हैं क्योंकि उनको एक्जाम में पास होना है तो basically मैं आपको बता दू ये top 20 topics मैंने अपने self experience को ले करके आप लोगों के सामने रखे हैं basically मैं आपको हर topic बताऊंगा तो आप लोग क्या करेंगे इसका screenshot ले लोगे आप और बस अपना घर पर पढ़ना शुरूरू लेगिन एक छोटी सी बात आप मेरी सुन लो पांच मिनट की वीडियो जाएगी बस इन पांच मिनट की वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके board exam में आपके science के marks में साफ साफ दिखाई देगा ठीक है बच्चो topics तो आप पढ़ी लेंगे कौन कौन से topics हैं ठीक है यहां कौन से topics हैं यह आप पढ़ लेंगे जिन में आपको समश्या होती है मैं आपको बता दूँगा एक तो समश्या आपको होगी ray diagram यहां मै खाना कैसे पसता है फोटो सिंतेजी जानी पोदों में खाना कैसे बनता है कॉंट्रैसप्शन के method क्या होते हैं तीन method आते हैं हमेशा पूछने में ठीक है तो यह सब आपको बताना है उसके बाद क्या होता है जब जब अंडे का निसेचन नहीं होता ठीक है यानि what happens to human act when it is not fertilized ठीक है उसके बाद में sex determination यानि लड़का है लड़की है किस तरह पता चलता है है ना xy का system videos पड़ी में यह देख लेना ठीक है उसके बाद बच्चों मेंडल्स लो पी प्लांट वाला मटर के पोदे वाला हमेशा आता है और सबसे बड़ा कोशन जो लास्टियर भी था एफ़न जनरेशन में और एफटू जनरेशन में इसका रेशो क्या रहता है वो याद करके जाए ठीक है बच्चों उसके बाद में बच्चों रियक्शन एग्जो धर्मिक एंडो थर्मिक आपकी कॉमबिनेशन डिकंपोजिशन दिस्प्लेस्मेंट ठीक है वैसे तो मैंस सब के नाव आपको दे दूंगा लेकिन में जो है reference into the xuelle के बिंप्लेशन इंडो थर्मिक एक्जो ए ञाता क्एक्षन फूचे जाते है उसके ऐदम बड़ और वाइड लाइट यह प्रिस्म वाला कोश्चन है वाई डू स्टार्स ट्विंकल तारे क्यों टिम्टिमाते हैं यह आप लोग बता देंगे यह मैंने आपको बता दिया उसके बाद मोटर डबल सर्कुलेशन इन हर्ट यानि कि हमारे दिल में कैसे होता है डबल सर्कुलेश को बिलकुल मत छोड़ना इस वीडियो को पूरा का पूरा कंप्लीट आप निकाल करके और इन टॉपिक्स को पढ़ लेना आपके एक्जाम में 100% आपकी हल्प करेंगी ठीक है बच्छों ज्यादा टाइम आपको नहीं लूँगा यह क्वेशन आप लोग रेडी कर लेना स् जेश्री राम स्क्रिंशोट ले लीजिए आप फटा फट से ठीक है और इनी कोश्चन्स को अपना रेडी करो थेंक यू बच्छों